Who were tribal people? Tribal peoples के बारे में इतना ज़्यादा डेटा हमें कभी हिस्ट्री में सुनने के लिए नहीं मिलता और इसका कारण ये है क्योंकि जो भी हिस्टोरियंस हैं और ट्रैवलर्स हैं, इन्होंने काफ़ी कम इन्फॉर्मेशन दी है इन ट्राइब्स के बारे में। अगर हम कुछ एक्सेप्शंस को रख दें तो ट्राइबल पीपल जो है इनके पास कोई भी रिटर्न रिकॉर्ड्स नहीं होता। अब ये एक्सेप्शंस क्या है? जो ये इन्होंने गुफाओं में पेंटिंग बना के रखी है, इसी वजह से ये एक्सेप्शन है। ये पेंटिंग्स आपकी स्क्रीन में दिखाई दे रही होंगी। कुछ इसी तरीके की पेंटिंग ये किया करते थे। यहाँ पर हिस्ट्री कैसे फॉरवर्ड होती थी? इनकी हिस्ट्री फॉरवर्ड होती थी ओरल कस्टम के द्वारा। इनके यहाँ पर ट्रेडिशन थी कि ये अपने कस्टम को जनरेशन टू जनरेशन कैसे फॉरवर्ड करेंगे, ये ओरल ट्रेडिशन के थ्रू फॉरवर्ड किया करते थे। और आज के टाइम पर अगर हिस्टोरियंस को कुछ लिखना होता है, उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देनी होती है, तो वो ऐसी ही ओरल ट्रेडिशंस को किताबों में उतार देते हैं, उसे लिख देते हैं। ट्राइबल पीपल जो हैं ये हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लगभग सारे पार्ट्स में मिलेंगे आपको, और ये हिस्टोरिकली भी हुआ करते थे, लेकिन पहले इनका डोमिनेंस ज़्यादा हुआ करता था, ये कंपैरेटिवली ज़्यादा नंबर्स में हुआ करते थे। अब हम समझेंगे कि इंडिया के कौन-कौन से ऐसे पार्ट हैं जहाँ पर ये हुआ करते थे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पंजाब एरिया की। तो यहाँ पर कुछ ऐसी पावरफुल ट्राइब्स थी जो बहुत सारी टेरिटरीज कंट्रोल किया करती थी, जैसे कि जो पंजाब एरिया है यहाँ पर सबसे पहले जो कंट्रोल था ये था खोखर्स का। खोखर्स, हाँ, ये एक ट्राइब है जो कि काफ़ी इन्फ्लुएंशियल थी पंजाब एरिया में थर्टीन्थ और फोर्टीन सेंचुरी के टाइम पर। और उसके बाद इन्हें हराया किसने? एक और ट्राइब ने जिनका नाम था गक्खर। और ये जो गक्खर होते थे इन्होंने उन्हें हरा कर पूरा का पूरा एरिया कब्जे में ले लिया था। इनका जो चीफ था कमाल खान गक्खर, ये बाद में एक मनसबदार भी बन गया था। किसका? अकबर का। ये एक नोबल बन गया था अकबर का। अगर आपको नहीं पता मनसबदार क्या होता है तो आप सर्च कर सकते हैं mansabdar and jagirdar by manav search, और आपको इन दोनों के बारे में बहुत ही इन डिटेल जानकारी मिल जाएगी। अब मूव करते हैं थोड़ी और वेस्ट की तरफ, बढ़ते हैं मुल्तान और सिंध की तरफ। ये पाकिस्तान के एरिए हैं, क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान तो एग्जिस्ट करता नहीं था, तो ये इंडिया के पार्ट थे। तो यहाँ पर कौन-कौन होते थे? यहाँ पर होते थे लंगाह और अरघुन्स। जी हाँ, लंगाह और अरघुन्स। और इन्होंने इस एरिए को काफ़ी डोमिनेट करके रखा हुआ था। ये इस एरिए में काफ़ी एक्सटेंसिवली फैले हुए थे, लेकिन बाद में ये मुगल्स के द्वारा हरा दिए गए थे। इसी के साथ साथ बलोच, ये भी एक काफ़ी बड़ी और पावरफुल ट्राइब है और आज भी पाकिस्तान में एक एरिया है जिसे बलूचिस्तान कहा जाता है। यहाँ पर उनके साथ काफ़ी डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है पाकिस्तान पीपल के द्वारा। अब ये जो बलोची ट्राइब थी ये डिवाइड थी स्मॉलर क्लैंस में। क्लैंस मतलब कुछ फैमिलीज़ का ग्रुप कहलाता है क्लान्स, और इसी हिसाब से छोटे-छोटे क्लैंस इस ट्राइब में बसे हुए थे और इनके अलग-अलग चीफ हुआ करते थे। हर एक क्लैन का एक चीफ हुआ करता था। अब बढ़ते हैं हम थोड़ा सा हिमालय की तरफ। यहाँ पर एक शेफर्ड ट्राइब होती थी और इन्हें कहा जाता था गड्डीज। शेफर्ड ट्राइब मतलब ये अपने जानवरों को चराया करते थे और उसी से अपनी पूरी की पूरी जो लाइफ है उसे सस्टेन किया करते थे। और यहाँ से हम थोड़ा और आगे बढ़ें नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में, तो जहाँ पर हमारे सेवन सिस्टर्स हैं, यहाँ पर कौन सी ट्राइब्स होती थी उस समय और आज भी एग्जिस्ट करती हैं, ये है नागाज, अहोम्स, और इसके साथ साथ और भी हैं, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है नागाज और अहोम्स ट्राइब। अब बिहार और झारखंड एरिया के पास एक और ट्राइब हुआ करती थी और ये ट्राइब कहलाती थी चेरो ट्राइब। अब जो चेरो का सरदार था ये राजा मानसिंह के द्वारा हरा दिया गया था। राजा मानसिंह कौन था? ये अकबर का जनरल था, आप अभी कह सकते हैं मिलिट्री जनरल था। इसने अटैक किया और चेरेस को डिफीट कर दिया 1591 में, और वहाँ से काफ़ी सारा जो खजाना है, जो उनका पैसा है, उनकी वेल्थ है, उसे लूट कर वहाँ से ये लेकर आ गए थे। लेकिन तब भी जो चेरोस थे ये पूरी तरीके से इनके कंट्रोल में नहीं आए थे। They were not entirely subdued. ये अभी भी कुछ हद तक फ्रीडम एंजॉय कर रहे थे, पूरी तरीके से उनके कंट्रोल में नहीं आए थे। लेकिन बाद में जब औरंगजेब आया तो मुग़ल फोर्सेस ने पूरी तरह से जो चेरों के फोर्ट्रेसेस, मतलब जो जितने भी इनके किले होते थे, उसे कब्जे में ले लिया था और जो ट्राइब्स था उन्हें अपना गुलाम बना लिया था। अब यहाँ पर और ट्राइब्स के बारे में जानते हैं। I know कुछ ज़्यादा हो रहा होगा, लेकिन स्टूडेंट्स आप क्लास सेवन्थ में हैं, यहाँ पर आपको इतना तो याद करना ही होगा। आपको यहाँ पर पूरे इंडिया की सारी की सारी ट्राइब्स के नाम और एरिया पता चल रहे हैं। तो बढ़ते हैं हम उड़ीसा और बंगाल एरिया में। तो यहाँ पर कौन सी ट्राइब होती थी? यहाँ पर होती थी मुंडास और संताल्स। जी हाँ, मुंडास और संताल्स। अभी हमारा साउथ इंडिया बाकी है, तो साउथ इंडिया की स्टार्टिंग में आपको क्या मिलेगा? महाराष्ट्र मिलेगा और कर्नाटका मिलेगा। तो यहाँ पर दो ट्राइब्स बहुत फेमस थी। कौन-कौन? एक थी कोलीज और दूसरी थी बिराट्स। कुछ कोलीज ऐसे भी थे जो आज गुजरात में रहते हैं और पहले भी रहा करते थे। Further south there were large tribal population of Koragas, Vetars and Maravars. अगर हम थोड़ा सा और साउथ की तरफ चले जाएं तो हमें ट्राइबल पॉपुलेशन मिलती है किनकी? कोरागास की, वेतार्स की, मारवार्स की, और भी हैं लेकिन ये तीन इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ अब बढ़ते हैं आगे। इंडिया की लार्जेस्ट ट्राइब है भील। ये कहाँ पर है? ये इंडी वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया में है, मतलब वो एरिया जो राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में है और थोड़ा सा छत्तीसगढ़, इस एरिए में रहते हैं और आज भी इनका एग्जिस्टेंस है। और इनफैक्ट गवर्नमेंट जो है इन्हें काफ़ी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रही है ताकि ये ग्रो कर सकें और अपने जो कल्चर है उसे प्रिजर्व करके रख सकें।
By the late sixteen century many of them had become settled agriculture and some even zamindar. तो ये जो भील्स थे ये सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास काफ़ी फ्लरिश कर गए थे। इनमें से कुछ ऐसे थे जो एग्रीकल्चरिस्ट बन गए थे और कुछ तो इतना आगे जा चुके थे कि वो ज़मींदार भी बन चुके थे। लेकिन कुछ ऐसे भील हैं अभी भी जो अभी भी हंटर गैदरर्स हैं, मतलब केवल वो हंटिंग करते थे और उसी को गैदर किया करते थे। इसी के बाद बचती है एक ट्राइब और, जिन्हें हम कहते हैं गोंड। ये आज प्रेजेंट डे छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में आपको मिल जाएंगे। तो ये जो आपको ये छोटा सा टॉपिक मिला है, इसमें आपके सारे के सारे इंडियन ट्राइब्स कवर कर लिए गए हैं और वो कैसे रहते थे और उन पर कैसे अटैक हुआ करता था, ये सारा सारा का सारा कवर हो चुका है।